Welcome to our YouTube channel The Real Investment. आज हम बात करने वाले हैं Wipro स्टॉक के बारे में। IT sector का काफ़ी दिग्गज स्टॉक माना जाता है और साथ ही साथ 12 बार बोनस देने वाली ये कंपनी है और बोनस का तो इसे बादशाह भी कहा जाता है। इस स्टॉक के अंदर ऐसा क्या खास होने जा रहा है जिसके चलते स्टॉक के अंदर तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है और साथ ही साथ शेयर होल्डिंग्स की जो शेयर होल्डर्स की जो मीटिंग हो रही है और उसके ऊपर ये जो न्यूज़ निकल कर आ रही है 5400 करोड़ रुपीस का जो धमाका होने जा रहा है, तो इससे क्या कुछ इन्वेस्टर्स को फ़ायदा होगा इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आज के ट्रेडिंग के बारे में बात करना चाहूँगी। तो आज यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक का आज का परफॉर्मेंस देख सकते हैं। स्टॉक के अंदर 10.10 पॉइंट्स की यहाँ पर तेज़ी बनती हुई देखने को मिली। स्टॉक का जो स्टार्टिंग से परफॉर्मेंस था वो अपवर्ड ट्रेंडेबल देखने को मिला। साथ ही साथ स्टॉक की एंडिंग भी देख सकते हैं वी शेप में होते हुए देखने को मिल रही है। मतलब कल भी ऐसी ही तेज़ी आपको बरकरार बनते हुए देखने को मिलेगी IT sector के इस स्टॉक के अंदर, Wipro स्टॉक के अंदर। जहाँ तक कि क्वांटिटी ट्रेडेड की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डिलीवरी स्टॉक के अंदर 38.31% की उठाई जा रही है। अगर आप इसकी बाइंग प्राइस देखें तो आप देख सकते हैं जो अभी इसकी करंट प्राइस है उसी प्राइस, प्राइस पर यहाँ पर लोग इसमें बाइंग करते हुए देखने को मिल रहे हैं। क्वांटिटी भी आप देख सकते हैं 1000 के करीब करीब यहाँ पर क्वांटिटी उठाई जा रही है। ये जो लोग इसके अंदर इस प्राइस पर भी खरीदने की कोशिश कर रहे हैं तो स्टॉक के अंदर वाकई कुछ दमखम होगा, इसी वजह से स्टॉक में इतनी बाइंग होते हुए देखने को मिल रही है इस प्राइस के ऊपर। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी जो स्टॉक का परफॉर्मेंस है उसके बारे में। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इसका क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर का भी जो परफॉर्मेंस है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी, तो उसमें आप देख सकते हैं जो नेट प्रॉफिट है, साथ ही साथ जो प्रॉफिट बिफोर द टैक्स है और इनकम है, वो सभी लेवल्स में यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। कॉर्पोरेट एक्शन वाइज भी स्टॉक काफ़ी अच्छा निकल कर आते हुए देखने को मिलता है। जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया था कि बोनस का इसे किंग कहा जाता है। इंटरिम डिविडेंड भी स्टॉक ने हाल ही में दिया था और बायबैक भी स्टॉक ने यहाँ पर लाया था। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर देखा जाए तो शेयर होल्डर्स की यहाँ पर मीटिंग लगातार होते हुए देखने को मिल रही है। इस मीटिंग में क्या कुछ इसके अंदर स्टेक प्रमोटर्स बढ़ाने वाले हैं, फॉरेन इन्वेस्टर कौन-कौन इसके अंदर इंटरेस्टेड है और क्या कुछ इसके अंदर लेवल्स शेयर होल्डर्स पैटर्न के अंदर बढ़ते हुए आपको देखने को मिलेंगे, ये मैं जल्दी आपको अगले वीडियो में डिस्कस करते हुए देखूंगी। नेक्स्ट लेवल पर आपको जो न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही थी उसके बारे में बताना चाहूँगी। Wipro यहाँ पर राइज करते हुए देखने को मिल रहा है, 750 मिलियन डॉलर्स के बॉन्ड सेल करते हुए देखने को मिल रहा है, तो इससे ज़बरदस्त फ़ायदा इन्वेस्टर्स को होगा। अब वो कैसा फ़ायदा होगा आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी जो ये इशुएंस होते हुए देखने को मिल रहा था बॉन्ड सेल का, इसको अप्रूवल मिलते हुए देखने को मिल रहा है। किसके तरफ से देखा जाए अप्रूवल तो आप यहाँ पर देख सकते हैं under the law of Delaware and United State के तरफ से यहाँ पर इसे अप्रूवल मिलते हुए देखने को मिल रहा है for the issuance of US dollar denominated notes in an aggregate principal amount of principal amount आप यहाँ पर देख सकते हैं 750 मिलियन डॉलर्स की देखने को मिल रही है।
नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी जो अदर यहाँ पर थिंग्स होने जा रहे हैं, जो डोमिनेटेड डिनोमिनेटेड नोट्स देखने को मिलेगी, utilised of refinancing existing डेट भी होने जा रहा है। साथ ही साथ general corporate purpose, corporate purpose आप यहाँ पर समझ सकते होगे, जैसे कि बोनस यानी कि डिविडेंड, इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है जो कि अलाउड हो रही जा रहा है अंडर दी लॉ यहाँ पर। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर और एक, एक बात आपको देखने को मिलेगी जो कि इसके लिस्टिंग के जरिए लिस्टिंग के रिलेटेड है, जो कि सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज के अंदर इसके लिस्टेड होने की भी यहाँ पर खबर आते हुए देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर आप यहाँ पर देख सकते हैं was looking to raise, Wipro was looking to raise as much as one million dollar short term overseas loan. आप यहाँ पर देख सकते हैं शॉर्ट टर्म ही उसका स्टॉक देख सकते हैं राइज होते हुए देखने को मिल रहा है वन मिलियन डॉलर के अंदर। वहीं लॉन्ग टर्म की बात की जाए तो स्टॉक देख सकते हैं overseas bonds partially fund its acquisition, यहाँ पर एक्विजिशन होते हुए देखने को मिल रहा है कैपको लिमिटेड। और साथ ही साथ जो मार्च मंथ में यहाँ पर अनाउंसमेंट आते हुए देखने को मिल रही थी एक्विजिशन की UK based IT consultancy for the 1.45 million की यहाँ पर जो बेंगलुरु बेस्ड आईटी फर्म है जो कि काफ़ी बड़ी यहाँ पर देखने को मिलती है, उसके तरफ से भी यहाँ पर एक्विजिशन होते हुए देखने को मिल रहा था। साथ ही साथ एक बूस्ट कैपेबिलिटीज़ भी होने जा रही है बैंकिंग की तरफ से, financial services, insurance and space के तरफ से यहाँ पर। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर आप देख सकते होंगे जो एच सी एल टेक्नोलॉजी है आईटी सर्विसेज फर्म की, यहाँ पर वो भी अपना will raise the 500 million in overseas bond sale which has received approval from its board. तो यहाँ पर उनके बोर्ड की तरफ से भी यहाँ पर अप्रूवल मिलते हुए यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और जो principal interest towards the repayment of issued यहाँ पर देख सकते हैं, पहले हमने अमाउंट देखी वो सिर्फ हमें प्रिंसिपल अमाउंट देखने को मिली थी और अब जो इंटरेस्ट के साथ अमाउंट देखने को मिलेगी वो है 865 मिलियन डॉलर की। सो ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको हेल्पफुल रहेंगी। So thank you so much.